Hello viewers, welcome back to my YouTube channel. Friends, आज इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे कि महिलाओं को सफेद पानी क्यों आता है? इसके अलावा, कब और कितनी मात्रा में सफेद पानी का आना शामान है? और किस तरह का डिश्चार्ज आपका ओबलेशन पीरिट हो जाने की और इशारा करता है? साथ ही कौन सा डिश्चार्ज आपके लिए खतरनाक हो शकता है? So friends, हम श्टार्ट करते हैं अपना वीडियो और सबसे पहले मैं आपको बताऊँगे कि शफेद पानी क्यों आता है? दोस्तों, जिस तरह हर महीने हमारे पीरिट आते हैं, उसी प्रकार पीरिट से पहले और पीरिट के बाद वाइट डिश्चार्ज का आना एक नॉरमल वात है और ऐसा होना बेहत आवश्चक भी है क्योंकि वाइड डिस्चार्ज प्राकृतिक तरीके से आपके प्राइवेट पार्ट को क्लीन रखता है यह इंटरकोर्स के दौरान चिकनाई प्रदान करता है और प्राइवेट पार्ट में इंफेक्शन नहीं होने देता जब आपकी वाड़ी में प्रोजिस्ट्रोन हार्मोन की मात्रा बहुत जादा बढ़ जाती है यानि कि चरम सीमा पर पहुँच जाती है तो अधिक मात्रा में सफेद पानी आपके सरेश से बाहर निकलने लगता है कई वार महिलाएं अधिक स्राव की वज़े से परिशान भी ह जाती है फ्रेंड्स यदि आप प्रिगनेंट है या फिर अधिक स्ट्रेश ले रही है और खान पान में परिवर्तन के कारण पोशक तत्तों की कमी की वज़े से हार्मोन्स में बदलाव आ जाता है इसके अलावा आपके प्राइबेट पार्ट में किसी प्रकार का इंफेक् फ्रेंड्स पीरेट की डेट से कुछ दिन पहले होने वाला वाइट डिश्चार्ज सेल्स और द्रब से भरा होता है इसका रंग सफेग हलका पीला गाड़ा पतला हो शकता है और उसमें किसी तरह की इसमेल नहीं आ रही है साथ ही आपको खुजली जलन या आपके नहीं हो रही है तो इस तरह का डिश्चार्ज नॉर्मल माना जाता है अब हम जानते हैं कि किस तरह का डिश्चार्ज खत्रे का शंकेत हो शकता है यदि आपको अधिक डिश्चार्ज हो रहा है और उसमें इसमेल आ रही है साथ ही आपके प्राइवेट पार्ट में घुजल से कंसल्ट करना चाहिए फ्रेंट्स चलिए तो अब मैं आपको बता देती हूं कि ऑबलेशन के टाइम पर किस तरह का डिश्चार्ज होता है वाइट स्मेल फ्री और पतला या गाढ़ा वाइट डिश्चार्ड पीरियट आने का संकेत भी हो शकता है लेकिन अगर पीरियट हो होने के बाद यह क्रीमी सफेद डिश्चार्ज खिचा हुआ और थोड़ा मोटा होना सुरू हो जाए तो आम तोर पर यह इस बात का संकेत देता है कि आपकी वाडी में ओबलेशन हो रहा है ओबलेशन वह समय होता है जब आपकी वाडी में एग रिलीज होता है उस समय यद तो पहला उपाए बारवार एवार्शन करवाना यानि कि आपको बारवार एवार्शन करवाने से बचना चाहिए यदि आप नए नए पुरसों के साथ रिलेशन बनाती है तो ऐसा करने से आपको बचना है क्योंकि इन कारणों से भी अधिक स्राव होने लगता है दूसरा उपाए आप बिना डॉक्टर की परामर्स की किसी भी प्रकार की मेडिशन का प्रियोग मत करें अपने प्राइवेट पार्ट की जो प्रॉबलम है उससे छुटकारा पाने के लिए तीसरा उपाए आप प्रती दिन अपने भोजन के शाथ 100 ग्राम दही का शेवन अवश्य करें क्योंकि दही में रूगाणों से लड़ने की छमता होती है जो सरीर में संक्रमण को कम करती है चौथा उपाए खाली पेट दो केले आपको डेली अवश्य खाने है इसके अलावा आप सीजन का कोई भी फ्रेस फ्रूट जरूर खाएं और आपको गाजर, मूली, चुकंदर आप इनका कर जूस पी शकती है तो डेली आपको एक गलास ये जूस पी लेना है जूस को पीन गलास पानी आपको किसी मतलब बरतन में रख देना है फिर उसमें आप एक चमबच अजवाइन डाले और इस पानी से आप अपने प्राइवेट पार्ट को लेकिन पानी गुंगुना होना चाहिए ज्यादा गरम नहीं होना चाहिए इससे अगर आप अपने प्राइवेट पार्ट को क्लीन करेंगी तो भी आपको वाइट डिस्चार्ज की प्रॉब्लम में रहत मिलेगी इस समस्या से आपको छुटकारा मिल जाएगा इसके अलावा मैं आपको एक नुस्खा और बता देती हूँ अगर आप नीम की पत्तियों का पानी उबाल कर उस पानी शे भी पत्म हो जाएगी तो फ्रेंड्स मिलते हैं अगले वीडियो में एक और नई जानकारी के शाथ और यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो आप उसे लाइक कर देना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपने फ्रेंड्स के साथ मेरे वीडियो को शेयर भी कर देना और बेल आइकन को प्रेस करना बिलकुल मत बूलना थेंक यू